Hello dear student, I welcome you again in this Sachchidanand learning channel. English poetry class 12 a thing of beauty fourth lesson. पिछले वीडियो में हमने इसके इंपॉर्टेंट central आइडिया को करवाया था और जो लोग नहीं देखे हैं नीचे डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक पड़ा हुआ है, वहां से जाकर के चेक करें। और यदि पहली बार हमारे चैनल पर हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारे द्वारा अपलोड की जाने वाली हर वीडियो आप तक आसानी से पहुँच पाए। इस वीडियो में हम इसके important poem based question answer की तरफ बढ़ते हैं। तो बोर्ड एग्जाम में कोई एक पोएम दे देगा और उसमें से तीन क्वेश्चन पूछा जाएगा जो सिक्स मार्क के रहेंगे। ए आपको कोई ना कोई पोएम दिया जाएगा स्टेंजा। जैसे देखें इस चैप्टर का हमने पहला ये पोएम लिया है ए थिंग ऑफ beauty से लेकर के ब्रीथिंग तक। तो उस पर आधारित जो क्वेश्चन है, पहला यहाँ पर हमने क्वेश्चन रखा है कि which thing is a joy for ever, ठीक, कौन सी जो चीज़ होती है सदा सदा के लिए आनंदित होती है। तो a thing of beauty is a joy for ever, माने सुंदरता, सौंदर्य की वस्तु सदा के लिए आनंदित होती है। क्वेश्चन नंबर टू इस प्रकार से आ सकता है, name the poem and poet. ठीक है, पोएम का नाम, the poem name is a thing of beauty and poet name is John Keats. अगला क्वेश्चन है देखें, what kind of sleep does a thing of beauty give us, माने किस प्रकार का नींद सौंदर्य की वस्तु हमें प्रदान करती है या देती है। तो आंसर चेक कर लें, it give us deep sleep full of sweet dreams, माने एक गहरा नींद, ए, ए, मधुर स्वप्नों से परिपूर्ण स्वास्थ्य और ए शांत श्वसन, क्वाइट ब्रीथिंग सौंदर्य की वस्तु हमें प्रदान करती है। इस प्रकार से सेकेंड पोएम है, देयर फोर से लेकर के यहाँ स्पिरिट तक। इसके क्वेश्चन वेस्ट इज फॉलोइंग। पहला क्वेश्चन यहाँ पर हमने दिया है, देखें व्हाट आर वी रेथिंग, हम क्या बना रहे होते हैं। तो उस पोएम में दिया है कि we are wreathing a flowery band to bind us to the earth, हम अपने आप को धरती से बांधने के लिए ये फूलों के बंधन बना रहे होते हैं। Question number two, name the poem and poet. तो पोएम और पोएट का नाम वही है, a thing of beauty and poet name is John Keats. Question number three, what things remove away the pall from our dark spirits, तो हमारे अंधेरी आत्माओं से, आत्माओं के सामने से कौन सी वस्तु हमारे इस पर्दे को हटा देती है। इसका आंसर वही है, some shape of beauty removes away the pall from our dark spirits, माने सुंदर वस्तुओं की कुछ आकृतियाँ हमारे आत्माओं के सामने जो पर्दे होते हैं उनको हटा देती है, जो हमारे डार्क स्पिरिट्स के सामने होते हैं। So thank you student.